Assalamualaikum, मेरा नाम पहीम जलानी है और आज जो हम टॉपिक डिस्कॉस कर रहे है वह कॉंटिटिटिव टक्नीक्स इन अनलिस्स है और इसके सम बेसिक फैक्ट्स और इंट्रो के बारे मारे में डिस्कॉस करेंगे तो सबसे पारा बेसिक कोशन यह के हाव तो मेक डिसीशन तो गैट इसायर रिजल्ट तो इसका जवाब से सिंपल नजर भी आ रहे है आप लोग को जो कि स्टाटिस्टिक से लेकिन अगर सिंप्ली अगर डीप डॉन करें तो इस अ कॉमन सेंस स्कॉप के बारे में डिस्कॉस करते चलें अगर हम तो इसमें बैसिकली जो सबसे पहले स्टैप है वह सेलेक्शन अफ अनलेसिस है सेकंड बन इस हाव तो अप्लाइड अशिस उजिज एस पैसे इस पर अधर लेक्टर्स के अंदर हम एस पैसे पर काम भी करेंगे और दिफेंट टैक्निक्स को अप्लाइग भी करेंगे यहां पे एक तीस अधिशन जो आप तो को सकता मालूम भी हो कि आस पैस पैसे अधिशन मेकिंग जो के सबसे कोर और इंपॉर्टेंट पार होता है कि अल्दो हम जब इंटर्प्रेट करने की बारियादी तो उसी में सारा पुष्मारा बेसिक जाए वो रिजर्ट जाए हो हाई होता है कि हम किसरा जाए अपने अंसर्स को अपने टेबल को डिफाइन कर होता है data the collection of facts and figure as all we know very well the data consists of a variable and its values a variable does not have anything it is identified with the values it holds the findings are obtained from values and reported against the variables further हम इसकी examples भी देखते हैं कि आपके सामने नदर भी आ रही है simple कि इसमें age, gender and height basically variables है और जिनकी values है like example हम ले ले लेते हैं कि age 29 है gender इसका मेल है height let's go 70 है तो इसी तरह हमने पहले भी पता है और आपको right in the bottom नदर भी आ रहे है कि findings जो है exactly means values होता है while reporting denote करता है variables को types of data facts and figure as already discussed like facts होते है वो non numeric होते है और अगर हम figure की बात करें जोके further deep down जा रहा है जोके numeric है and numerical further two categories broadly जो हम define कर रहे है यह एक है real values और दूसरी है non real values real values अगर हम बात करें तो quantities हैं जोके metric है और further जो है in other words scale like on the right side non real values जोके हम बात करते हैं जोके categories या quotes के अंदर define की जाती है और basically non metric होती है जाए इसको हम nominal or ordinal कहते है इसकी examples है यह आप पहली example देख सकते हैं first two examples जो है जो टॉप पे हैं वह basically denotes करें quotes को एक में जो हमने age के quotes बताए difference और एक में हमने salary के quotes बताएवे दोने ही में हमने difference number generate किये और वह basically quotes है उस particular age group के और उस particular salary range के further नीचे दो examples है हमारी एक denote करी है ordinal level को और एक denote करी normal level को अगर हम left button वाली example की बात करें इसमें आप देख रहे हैं कि metric है inter, masters and PID एक आपको sequence नदा रहे है एक pattern नदा रहे है और एक level के अंदर है like one, two, three and four तो यह basically ordinary example हो गई और right side पर जोके soaps की example है इसमें randomly जिसे बोलते हैं चार हमने brands ले लिए है luck, saveguard, liboy and deto और उनकी numbering होई हुए है इसी तरह randomly 3, 1, 2, 4 तो इस basically nominal है जोके हमने previous देखा भी था like nominal and ordinal यहां पर हमने इसकी examples बताएं और in the end thanks further जो है next lectures के अंदर हम और आपस की तरह cover करेंगे जब तक के लिए Allah आपस